नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं Worker Voice.in. दोस्तों, अगर आप दिल्ली में रहते हैं, कंस्ट्रक्शन वर्कर हैं, कंस्ट्रक्शन वर्कर में केवल वो ही नहीं जो भवन निर्माण से जुड़े काम करते हैं, बल्कि अलग-अलग कैटेगरी है जिसके बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। और ख़ासकर आप सभी लोगों को याद होगा कि लॉकडाउन के दौरान कंस्ट्रक्शन वर्कर को एक रजिस्ट्रेशन, जिसको कि लेबर कार्ड रजिस्ट्रेशन भी कहते हैं आप लोग बोलचाल की भाषा में, और जिनके पास पहले से लेबर कार्ड बना होगा, जिनका रजिस्ट्रेशन होगा, उसमें क्या होता है, सरकार का एक कंस्ट्रक्शन बोर्ड होता है, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराना होता है और साल का मामूली सा एक फ़ीस जो कि बीस रुपया है वो आपको देना पड़ता है। और उसके दौरान आपको बहुत सारी फैसिलिटी सरकार की तरफ से, बहुत सारी सुविधाएं, जैसे चिकित्सा सुविधा, बच्चों की पढ़ने के लिए सुविधा, मैटरनिटी बेनिफिट और भी बहुत सारा फैसिलिटी आपको प्रदान की जाती है। लॉकडाउन के दौरान ही दिल्ली सरकार ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की एक व्यवस्था दी थी, जिसकी प्रक्रिया काफ़ी जटिल थी, जिसको हमने ट्वीट करके भी सरकार को फीडबैक देने की कोशिश की थी। और उसके बाद आपको याद होगा कुछ दिन पहले तक हर जगह बूथ खोल करके सरकार खुद से रजिस्ट्रेशन करने लगी थी। और इसी बीच अभी दिल्ली के जो नए श्रम मंत्री हैं मनीष सिसोदिया जी बने हैं, उन्होंने एक नई व्यवस्था शुरू की है और इसके लिए उन्होंने कल ही प्रेस रिलीज जारी करके जानकारी दी है कि अब आपको कहीं बूथ पे जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं लेबर विभाग में दौड़ने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि घर बैठे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और इसके लिए क्या प्रक्रिया है आज हम उसकी जानकारी देंगे, लेकिन इसके लिए आपसे अनुरोध है इस वीडियो पे आप अंत तक बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, ताकि हम इस चैनल पे आप वर्कर से संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए दोस्तों, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था, इस रजिस्ट्रेशन को करने के बाद आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं और क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं इसके लिए हम खुद मनीष सिसोदिया जी ने क्या कहा है उसको खुद सुनते हैं।
इनके वेलफेयर के लिए स्कीम्स क्या चलती हैं मैं वो भी आपको बता देता हूं। अपनी कोई भी मजदूर है अगर अपनी शादी के लिए या अपने बेटे बेटी की शादी के लिए पैंतीस हजार से इक्यावन हजार रुपए की मदद मिलती है इमीडिएट। जो वर्कर साठ साल से ऊपर हो जाते हैं उनको फिर मंथली ओल्ड एज पेंशन मिलती है तीन हजार रुपए की। तो तीन हजार रुपए की पेंशन भी अपने आप में एक बड़ी सहायता है वैसे समय पे। हेल्थ एंड मैटरनिटी बेनिफिट दो लाख तीस हजार रुपए के मिलते हैं। बच्चे की एजुकेशन के लिए पाँच सौ से दस हजार रुपए महीने तक की स्कॉलरशिप है कंस्ट्रक्शन वर्कर के बच्चे के लिए। अगर किसी की एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है तो दो लाख रुपए के लिए उसको मिलते हैं नेचुरल डेथ के उस पर इक्कीस लाख रुपए और फिनरल पे दस हज़ार रुपये। डिसेबिलिटी अगर किसी को हो जाती है तो डिसेबिलिटी कवर है एक लाख रुपए तक की। तो ये उसको बहुत सारे बेनिफिट्स हैं।
इसके अलावा भी आप किसी अन्य राज्य में काम करते हैं तो हर स्टेट का अलग अलग बोर्ड होता है जहाँ की आप लेबर कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आप जिस भी स्टेट में काम करते हैं अगर उसकी जानकारी चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स करके आप अपने स्टेट का नाम बताएंगे तो आगे मैं उसकी जानकारी देने की कोशिश करूँगा। लेकिन सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि दिल्ली के अंदर कंस्ट्रक्शन वर्कर के अंदर कौन-कौन से काम करने वाले वर्कर आएंगे जो रजिस्ट्रेशन करा करके इस लाभ को ले सकते हैं।
इसमें इंटरेस्टिंग ये है कि कंस्ट्रक्शन लेबर जब हम कहते हैं तो मैं चाहता हूं आपके माध्यम से ये भी बात लोगों तक पहुंच जाए कि कंस्ट्रक्शन लेबर केवल वो नहीं है जो सर पे ईंटें उठा के चलता है। एक्ट के हिसाब से कंस्ट्रक्शन लेबर बेलदार भी है, सामान ले जाने वाला भी है कंस्ट्रक्शन साइट पे, कोई और लेबर है अगर कोई कंस्ट्रक्शन साइट पे काम कर रहा है, राजमिस्त्री भी है, पेंटर भी है, कंक्रीट मिक्स करने वाला भी है जो कंक्रीट मिक्सर का काम करता है, टाइल लगाने वाला, स्टोन फिटर वगैरह भी है, वाइट वॉश करने वाला भी है, पीओपी का काम करने वाला भी है, कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करने वाला चौकीदार भी कंस्ट्रक्शन वर्कर है, प्लम्बर भी है, कारपेंटर भी है, इलेक्ट्रिशियन भी है, फिटर भी है। ये सब कंस्ट्रक्शन लेबर की श्रेणी में आते हैं। Welder, shuttering, pump operator, bar winder, crane operator, ये सब के सब कंस्ट्रक्शन लेबर की कैटेगरी में आते हैं। इन सबको सरकार रजिस्टर करके सरकार चाहती है कि इनके वेलफेयर के लिए मिलने वाली स्कीम्स का इनको फ़ायदा मिले।
अब सबसे अंत में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इसमें रजिस्ट्रेशन होगा कैसे। अब आपको क्या करना है, केवल 1076 पे कॉल करना है। घर बैठे कॉल करेंगे, कॉल करने के बाद आपको बताना है कि आप कंस्ट्रक्शन वर्कर के अंदर जो भी आपका काम है उससे रिलेटेड आपका जुड़ा काम है, आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं। आप अपना एड्रेस नोट कराएंगे। एड्रेस नोट कराने के बाद इसके साथ ही आपको ये भी बताने की सुविधा होगी कि किस समय आप घर पे अवेलेबल होंगे। तो दिल्ली सरकार के जो एग्जीक्यूटिव हैं, जैसा कि मंत्री जी ने कहा है,
अब आज से ये सर्विस शुरू हो जाएगी 1076 पे, और अब किसी भी लेबर को, कंस्ट्रक्शन लेबर को दिल्ली में सरकारी दफ्तरों के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। वो केवल 1076 पे फ़ोन करेगा, वो बताएगा कि मैं दिल्ली में कंस्ट्रक्शन लेबर हूँ और मुझे सरकार की योजना में रजिस्टर कराना है, तो सरकार का एग्जीक्यूटिव उसके बताए टाइम के हिसाब से उसके घर जाएगा, उसके सारे डॉक्यूमेंट वहीं पे वेबसाइट पे अपलोड कर लेगा जो जो भी रिक्वायर्ड हैं, और उसके बाद हमारा वो जो प्रोसेस है वो हमारे पास आ जाएगा, सेक्रेटरी साहब के ऑफिसेज में, डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में ही आ जाएगा, और वहीं से उसको अप्रूव कर दिया जाएगा ऑनलाइन। उसके बाद उसको तुरंत एक एसएमएस चला जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है, आपका registration number ये है, आप चाहें अभी आपको अर्जेंट ज़रूरत है आप लेबर डिपार्टमेंट से आके अपना सर्टिफिकेट लेके जा सकते हैं प्रिंट आउट। आप चाहें तो ये आपका लिंक है, यहाँ से आप प्रिंट आउट ले सकते हैं, या उसको चार से पाँच दिन के अंदर हम उसको होम डिलीवरी भी करा देंगे, उसके घर पे होम डिलीवर हो जाएगा वो सर्टिफिकेट। तो इस तरह से एक बड़े वर्ग की ये समस्या थी दिल्ली में, जो कंस्ट्रक्शन लेबर है, जिसको धक्के खाने पड़ रहे थे अपने रजिस्ट्रेशन के लिए और उसकी वजह से रजिस्ट्रेशन कम हो रहा था। हमारे अनुमान के हिसाब से जो मोटा मोटा अनुमान है, लगभग दस लाख लेबर ऐसा है जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर से जुड़ा हुआ है। और अभी तमाम प्रयासों के बावजूद एक लाख ग्यारह हज़ार रजिस्टर्ड हमारे पास में हैं और पिछले एक महीने से काफ़ी और प्रयास भी किए। और अब 1076 पर phone करके कोई भी कंस्ट्रक्शन वर्कर इस कैटेगरी में आने वाला अपने घर पर सरकार के एग्जीक्यूटिव को बुला सकता है और वहीं उसका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। पाँच छः दिन के अंदर अंदर उसका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी उसके घर पहुंचा दिया जाएगा। ये एक बड़ी वेलफेयर स्कीम है जो बड़ी सुविधा है लोगों के लिए लागू की है। मैं चाहता हूं आपके ज़रिए ये आम लोगों तक पहुंचे और इस काम में जुड़े हुए लोग गरीब लोगों का मदद कर सकें।
तो दोस्तों, उम्मीद करूंगा ये जानकारी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। और अगर आप कंस्ट्रक्शन वर्कर नहीं हैं लेकिन आपके आसपास में कोई कंस्ट्रक्शन वर्कर है, उन तक ये मैसेज को शेयर करें ताकि उनको इसका लाभ मिल सके। इसके साथ ही जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।